बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे mooli ke parathe। बहुत ही क्रिस्पी, क्रंची और मज़ेदार ये पराठे बनके तैयार होते हैं। एक रेसिपी मैं mooli ke parathoं की पहले भी अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। ये उन पराठों से थोड़ी मुख्तलिफ है। चलिए अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। पराठे बनाने के लिए मैंने दो अदद मूलियाँ ली थीं और उन्हें कद्दूकश करके अच्छी तरह से पानी उनका निचोड़ लिया था। साथ ही इसमें यहाँ पे जाएगा हरा धनिया बारीक कटा हुआ, बारीक कटा हुआ हरा प्याज, वन टेबलस्पून सूखा धनिया, साबुत सूखा धनिया हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, वन टेबलस्पून ज़ीरा, वन टेबलस्पून अनारदाना। इसको धो के अच्छी तरह से खुश्क करके आपने इसमें शामिल करना है। हस्ब ज़रूरत नमक, वन एंड हाफ टी स्पून पिसी हुई लाल मिर्च। अब इन सब मसालों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स आपने बहुत अच्छी तरह से करना है। बारीक कटी हुई हरी मिर्च मैं इसमें शामिल नहीं करूँगी, मैं इसको बाद में इस्तेमाल करूँगी। किस तरीके से करूँगी मैं आपको बाद में बताती हूँ। पराठे बनाने के लिए एक साइज़ के दो अदद पेड़े मैंने कर लिए हैं। आटा हम उसी तरह से गूंदेंगे जिस तरह हम आम इस्तेमाल के लिए घर में गूंदते हैं। पेड़ों को अच्छी तरह से बेलन की मदद से मैं बेल लूँगी। किनारे अच्छी तरह से बराबर कर लेने हैं। पराठों के लिए जो फिलिंग हमने तैयार की है वो हम एक रोटी के ऊपर अच्छी तरह से फैला लेंगे। जितनी फिलिंग आपको पसंद है आप उस हिसाब से फिल कर लें। और अच्छी तरह से बैलेंस करने के बाद दूसरी रोटी भी हम ऊपर रखेंगे और अच्छी तरह से इसको प्रेस कर लेंगे। हाथों की मदद से ही आपने सारा पराठा बैलेंस कर लेना है, किनारे अच्छी तरह से बंद कर लेने हैं। मैं पराठे बनाते हुए बेलन का इस्तेमाल नहीं करती हूँ, वरना पराठे अक्सर आपने देखा है कि फट जाते हैं। इस तरह से पराठे बनाएंगे तो बिल्कुल भी पराठा फटेगा नहीं। अब जो हरी मिर्चें मैंने बारीक काट के रखी हैं वो मैं इस तरह से पराठे के ऊपर फैला लूँगी और हल्के हल्के से प्रेस कर लूँगी। पंद्रह से बीस सेकंड के बाद इसकी साइड चेंज करूँगी। मैंने यहाँ पे देसी घी का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो डालडा घी या फिर कुकिंग ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साइड चेंज करने के बाद देसी घी लगाऊंगी और पराठे को एक साइड से जब तक पूरा तैयार नहीं हो जाएगा पका लूँगी। जब एक साइड से पराठा बिल्कुल क्रिस्पी और क्रंची हो जाएगा तब मैं इसकी साइड चेंज करूँगी। पराठे को बहुत ज़्यादा नहीं पलटते, ज़्यादा बार बार पलटने से पराठा इतना क्रिस्पी नहीं बनता। हस्ब ज़रूरत घी मज़ीद इस्तेमाल करेंगे और साथ साथ इसको किनारों से दबाते जाएंगे और हिलाते जाएंगे।
पराठा हमने मीडियम टू लो फ्लेम पे बनाना है। तेज़ आंच पे बनाने से पराठा बाहर से तो पक जाएगा लेकिन अंदर से नहीं पकेगा ठीक तरह से और क्रिस्पी भी नहीं होगा। बहुत ही मज़ेदार ये पराठा बन के तैयार हुआ है। अच्छा, मूलियों को निचोड़ने का आसान तरीका मैं अपनी पहली वीडियो में दे चुकी हूँ, आप चाहें तो वहाँ जाके उसका तरीका देख सकते हैं। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप ज़रूर चेक कीजिएगा। बहुत आसान तरीके से मूलियाँ निचोड़ने का तरीका मैंने उस वीडियो में बताया है। आपको आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली बहुत ही मज़ेदार और यमी सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।